नमस्कार, मैं रवि मिरी हूं और आप सभी Vistaar News देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे Baloda Bazar हिंसा पर, क्योंकि Baloda Bazar पिछले कुछ दिनों से लगातार सुर्खियों में है। वहां सतनाम धर्म के लोग जो हैं वो आक्रोशित हैं। क्यों आक्रोशित हैं, क्यों सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं, इन सभी चीज़ों पर बात करेंगे। और जो Baloda Bazar में आगजनी हुई, डीएम ऑफिस, एसपी कार्यालय को आग लगा दी गई, इन सब के पीछे क्या कारण है और न्याय कब मिलेगा, इन सभी चीज़ों को बारीकी से समझेंगे और समझाएंगे, क्योंकि हमारे साथ सतनामी समाज के धर्मगुरु Guru Khushwant साहब और साथ ही विधायक आरंग है। Guru Khushwant साहब से बातचीत करेंगे और हमारे साथ हैं हमारे ब्यूरो चीफ मृगेंद्र पांडे। तो दोनों तरफ से सवाल जवाब आपके पास आएगा और आप दोनों को हमें हैंडल करना है, ठीक है भैया?
बिल्कुल बिल्कुल, पूछिए।
तो सबसे पहले हम, ए, शुरू करते हैं Baloda Bazar पर। आप शुरुआत से देख रहे हैं अमर गुफा, जहां से ये विवाद का जड़ है, और दो लोगों का मैं जिक्र करना चाहूँगा, अ, भोजराम अजगल्ले और जो पानी टंकी का निर्माण करवाने वाले लोग थे, उन दोनों के बीच का विवाद कैसे अमर गुफा तक पहुंचा और इस पे क्या कार्रवाई हुई, इसको थोड़ा दर्शकों को समझा दीजिए ताकि लगे कि क्या गड़बड़ी हुई थी, समझ में आए।
हम्म। देखिए, आप सबको जानकारी है, कुछ दिन पूर्व में जो सतनामी समाज का जो आस्था जो होता है, हमारे सतनामी समाज धर्म का जो प्रतीक चिन्ह होता है सेत खाम, उसको कुछ असामाजिक तत्वों के द्वारा खंडित करने का काम किया गया, उसको आरी से काटने का काम किया गया।
जी
और सतनामी समाज के जब आस्था को ठेस पहुंचती है तो निश्चित ही किसी भी धर्म के आस्था को जब ठेस पहुंचती है तो धर्म को अगर ठेस पहुंचेगी तो लोगों में आक्रोश तो आती है।
हाँ,
और आक्रोश आई और सतनामी समाज ने अपील की कि किसी भी प्रकार से, किसी भी तरीके से जो अपराधी है उसको तत्काल पकड़ा जाए और उनको जेल में डाला जाए और सजा दी जाए।
तीन लोग गिरफ्तार हुए इसमें।
तो निश्चित ही हाँ, आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं।
हाँ,
जैसे ही जब वो केस हुआ, मतलब वो जो घटना हुई, उसके 48 घंटे के भीतर में जब ये बात पुलिस प्रशासन को पता चली, सरकार को पता चली कि धर्म, हमारे धर्म के धर्म को छेड़छाड़ किया गया, क्योंकि हमारी जो सरकार है वो धर्म का बहुत सम्मान करती है और धर्म, किसी भी धर्म हो, कोई भी धर्म हो, उसके अपमान को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करती। तो त्वरित उसमें कार्रवाई हुई और 48 घंटे के भीतर में हमारे प्रशासन, पुलिस प्रशासन और हमारे प्र-, प्र-, प्रशासन लोग एक साथ मिलकर जुटकर मेहनत करके 48 घंटे के भीतर में तीनों अपराधी को पकड़े। और उसके पीछे की जो कहानी थी वो भी पता चला। वो जो जेल में गए जो तीनों अपराधी, उन्होंने बताया कि किस, कैसे उन लोग इस घटने को अंजाम दिया। उन्होंने बताया कि हम पानी टंकी का जो पाइपलाइन का जो काम होता है उसका ठेका यहाँ पर लिए हुए थे और 3-4 महीने से हमारा जो पेमेंट है वो नहीं मिला था हमको। तो कहीं ना कहीं हम पीड़ित थे और हम कहीं ना कहीं आक्रोशित थे कि हमारा पैसा अभी तक नहीं मिला है। और उसी आक्रोश में आकर वो शराब पीकर, शराब के नशे में आकर रात को दो ढाई बजे के आसपास ऐसा जानकारी मिली है कि उन्होंने सेत खाम को खंडित करने का काम किया। और इस प्रकार फिर जब ऐसी बातें पता चली उनको जेल भेजने का काम किया गया। और उसके कुछ दिन बाद, क्योंकि हमारा सतनामी समाज का प्रतीक चिन्ह है और वो हमेशा गगन में लहराते रहता है हमारा झंडा, तो वो खंडित कर दिए गए थे। तो वो खंडित पड़ा हुआ था, तो उसको देखते हुए हमने आपको बताया भी था, पिछले बार आपसे फ़ोन हुई थी तो, कि हम वहाँ पे हमारे हमारे समाज वालों के साथ मिलकर जाकर एक साथ मिलकर पंथी नाच के साथ, पूजा पाठ के साथ संस्कृति के अनुरूप सेत खाम का स्थापना कर दिया गया था। लेकिन फिर भी हमारे समाज वालों की एक शंका थी कि ये जो तीन अपराधी पकड़ाए थे वो कहीं ना कहीं बाहर दूसरे प्रदेश के थे, हमारे प्रदेश के नहीं थे।
हाँ।
तो उनकी सोच थी कहीं ना कहीं एक लोग सबको शंका हो रही थी क्या दूसरे प्रदेश के लोगों को सतनामी समाज के आस्था के प्रतीक चिन्ह से क्या क्या लेन देन होगा, वो लोग क्यों इस घटने को अंजाम देंगे, ऐसी एक शंका थी।
हाँ।
तो लोगों के सब में समाज में एक मांग हो रही थी कि इसके पीछे अगर किसी की संलिप्तता हो, होगी या इसके पीछे कोई जुड़ा तो उसमें जांच होनी चाहिए।
तो इस पर जांच करवाई जाए।
इस पीछे इसके लिए समाज में एक आवाज़ उठ रही थी, तो इसके लिए जांच होनी चाहिए करके। तो निश्चित ही ये सारी चीज़ों को लगातार प्रशासन सुन रहा था, समझ रहा था।
अच्छा Guru Khushwant जी, एक एक चीज़ बताइए कि जब पता चल गया था कि तीन लोग आरोपी हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया गया, तो आगे न्यायिक जांच की जो मांग उठी थी उसको जल्दी घोषणा क्यों नहीं किया गया?
देखिए, पहले से ही मेरी जब ये मांग उठ रही थी, समाज वालों से चर्चा हुई तो मांग उठ रही थी, तो मेरी पहले ही एसपी साहब से बात हो गई थी कि मैंने उनको आ, कर दिया था, बातचीत करके उनको कह दिया था कि और जांच पड़ताल कीजिए और थोड़ा बारीकी से पता कीजिए कि इसके पीछे अगर कोई और जुड़ा है, अगर किसी का हाथ है तो उसको भी अपन पकड़ के जेल में डालें।
हाँ।
ऐसे हमने उनसे चर्चा हुई और लगातार जांच पड़ताल जारी थी। लेकिन लोगों को चाहिए था, कुछ लोग ऐसा भड़का दिए या ऐसा बोल दिए कि सीबीआई जांच कराना है, सीबीआई जांच कराना है, इस टाइप का, तो समाज लोग को
हाँ।
अभी भी तो अभी भी सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं लोग।
आक्रोशित करने का प्रयास। निश्चित ही सीबीआई जांच की मांग कर रहे थे कुछ साथी लोग, लेकिन बहुत सारे ऐसे सामाजिक संगठन हैं जो साथी जो चाह रहे थे कि एक न्यायिक जांच की घटना गठित हो जाए जिसके नेतृत्व में बढ़िया एक अच्छे से जांच हो और जो सही दोषी अगर इसके पीछे कोई इन्वॉल्वमेंट है तो वो भी पकड़ा जाए। तो उसके लिए हमारे माननीय डिप्टी सीएम जी हैं, गृह मंत्री हैं विजय शर्मा जी, जिनके द्वारा ये घोषणा भी कर दी गई कि न्यायिक जांच होगी और अगर इसके पीछे कोई इन्वॉल्वमेंट होगा तो उसको भी पकड़ा जाएगा और उसके ऊपर भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
लेकिन इस घोषणा के अगले ही दिन Baloda Bazar में कलेक्टर ऑफिस जला दिया जाता है, एसपी ऑफिस जला दिया जाता है। देश के इतिहास में शायद ये पहली घटना होगी किसी कलेक्टर ऑफिस को जला दिया गया। क्या आप लोगों ने कहाँ पर आप लोगों को लगता है चूक हुई और क्या कम्युनिकेशन आप लोगों ने सही से नहीं किया या क्या गड़बड़ी रही, किस तरीके से घटना हुई?
देखिए, सबसे पहले तो हम इस घटना की बहुत ज़्यादा निंदा करते हैं कि ऐसी घटना होनी नहीं चाहिए, क्योंकि ये हमारे छत्तीसगढ़ को शर्मसार करने वाली घटना है और सतनामी समाज को भी कहीं ना कहीं बदनाम करने वाली घटना है, तो ऐसी घटना होनी नहीं चाहिए। लेकिन फिर भी आपको बताना चाहता हूँ कि न्यायिक जांच की घोषणा हो चुकी थी, सतनामी समाज का ही मांग था जिसको माननीय मुख्य, उप मुख्यमंत्री जी ने इसको घोषणा कर दिया था। उसके बाद क्या है, वहाँ पे और बहुत सारे सामाजिक संगठन उस महाआंदोलन में गए थे, क्योंकि पहले से निर्धारित हो गया था कि 10 तारीख को हम महाआंदोलन या एक धरना प्रदर्शन वहाँ पे करेंगे, तो निर्धारित था, इसलिए लोग वहाँ पर पहुँचे और पहुंचकर वहाँ पे कुछ जो सामाजिक संगठन था वो ये बताना चाह रहे थे समाज को कि न्यायिक जांच की घोषणा हो गई है, अब हमको न्याय मिलेगा ही किसी प्रकार की।
अच्छा, ये धन्य धन्यवाद ज्ञापित करने वाला प्रदर्शन था, मतलब सभा थी।
बिल्कुल ऐसा कह सकते हैं हम, क्योंकि कहीं ना कहीं प्रशासन भरपूर सहयोग कर रहा था सतनामी समाज को। 48 घंटे के भीतर अगर किसी अपराधी को पकड़ती है तो कहीं ना कहीं हमको धन्यवाद देना चाहिए प्रशासन को। और तो ये उसी प्रकार था, न्यायिक जांच के लिए भी तैयार हो चुकी थी और न्यायिक जांच की भी घोषणा हो गई थी। लेकिन क्या हुआ कि जब लगातार ये हम देखे हैं कि सतनामी समाज के आस्था के केंद्र के ऊपर जब किसी प्रकार का छेड़छाड़ हो रहा है और उसमें तत्काल त्वरित कार्रवाई हो रही है। आप, आप उदाहरण देखिए, अमर गुफा का जब घटना हुआ तो 48 घंटे के भीतर कार्रवाई हुई।
हम्म।
उसके बाद कुछ दिन बाद बिटकुली गांव है Baloda Bazar जिला का, वहां भी ऐसी कुछ घटना हुई, तत्काल उन लोग को भी जेल में डालने का काम किया गया। शिवरीनारायण में घटना हुई, तत्काल उन लोग को भी जेल में डालने का काम किया। तो ये जो इस शासन में त्वरित कार्रवाइयां हो रही थी।
ले, ले, लेकिन लेकिन एक चीज़ है जो गड़बड़ मुझे भी लगी, क्योंकि मैं वहाँ गया था, क्योंकि जो एसपी और कलेक्टर की भूमिका, क्योंकि क्योंकि आ, हमें पता है कि पंद्रह बीस हज़ार लोग आ रहे हैं, तो हमें पर्याप्त व्यवस्था रखनी चाहिए थी। कोई भी व्यक्ति कैसे भी कितना भी प्रदर्शन रहे, लेकिन उनको एसपी ऑफिस या कलेक्टर ऑफिस के पहले रोक ही लिया जाता है। इतनी व्यवस्था तो रहती, इतनी ताकत तो रहती है। तो ये यहाँ पे तो मुझे चूक लगी।
नहीं देखिए, पर्याप्त व्यवस्था भी थी, लेकिन ऐसा कोई भी अंश वो नहीं था, कोई बात नहीं थी कि इस टाइप का उग्र आंदोलन होगा या लोग इस टाइप का करेंगे या इस टाइप की तैयारी करके आएंगे, क्योंकि हम लोग ने तो ये सोचा था कि सतनामी समाज का आंदोलन है और सतनामी समाज आप सब जानते हैं गुरु घासीदास बाबा जी के अनुयायी होते हैं और गुरु घासीदास बाबा जी का संदेश है सत्य और अहिंसा के मार्ग में चलें, तो हिंसा वाली तो कहीं पर बात होती ही नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जब ये घटना हुई तब इसके पीछे हम लोग को समझ में आता है कि कहीं ना कहीं कुछ असामाजिक तत्व इसमें जुड़े हुए हैं जो समाज को भड़काए हैं।
नहीं, ऐसा भी आ रहा है कि वहाँ पेट्रोल बम लेकर आए और पेट्रोल, क्योंकि एक कंक्रीट की बिल्डिंग में आग लगाना प्री प्लान तो नहीं था।
नहीं, उसी की शंका हम कर रहे हैं, ये प्री प्लान ही था, सुनियोजित करके इस घटना को अंजाम दिया गया है, अन्यथा ये घटना नहीं होता। क्योंकि आप जो बता रहे हैं पेट्रोल पंप, ये सारी चीज़ें, पेट्रोल जो बम होता है उस टाइप का, साथ ही पत्थर, इतने पत्थर आए कहाँ से? वो तो एक मेन रोड है, शहर का बीच रोड है, उसमें इतने सारे पत्थर आएंगे कहाँ से जिससे उन्होंने सारे शीशे फोड़े?
हम्म, हम्म।
ये सुनिश्चित है।
अचानक से हमें लगा उस विजुअल को देख के गुरुजी कि कश्मीर जैसा, कि कश्मीर में पत्थरबाजी होती है वैसा पत्थरबाजी वहाँ होने लगा था, पुलिस पर पत्थरबाजी हो रही थी। तो ये, ये इस कश्मीर में पत्थरबाजी रुक गई है, तो क्या यहाँ भी ऐसी शांति व्यवस्था अब आ जाएगी धीरे धीरे?
नहीं, शांति व्यवस्था तो रहेगी। छत्तीसगढ़ वैसे ही शांत प्रदेश है, शांत ही रहेगा।
हाँ।
इसमें कुछ असामाजिक तत्व जो घुस के बीच में भीड़ में जाकर, अब ये तो
ये तो कौन लोग हैं जो अशांत करना चाहते थे उस दिन इतना बवाल किए? कौन लोग हैं जिनकी तस्वीरें आप लोगों ने जारी किया?
देखिए वो सारे लोग असामाजिक तत्व हैं और इनकी कोई जात नहीं होती, ये कोई भी समाज के हो सकते हैं और ये घुसते हैं और ये सिर्फ जो सौहार्दपूर्ण व्यवस्था जो चलते रहती है उसको बिगाड़ने का काम करते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
समाज को बदनाम करना है, प्रदेश को बदनाम करना है, ये उन लोग की प्लानिंग होती है।
हाँ।
आपको मालूम भी होगा जब लोकसभा का इलेक्शन चल रहा था तो किसी एक नेता के द्वारा एक टिप्पणी भी आई थी, आपने सुना भी होगा, एक बड़ी टिप्पणी आई थी कि अगर देश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई तो देश में आग लग सकती है, ऐसा करके। और आज उसी को शायद अंजाम देने का प्रयास किया जा रहा है, क्योंकि जबकि ये धर्म का काम है, इसमें राजनीति तो होनी भी नहीं चाहिए।
आगे क्या लाइन ऑफ एक्शन है सरकार का, और आप आप लोग भी विधायक हैं, क्या लाइन ऑफ एक्शन है, किस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं आप लोग?
नहीं, देखिए, सतनामी समाज की जो मांग है कि न्यायिक जांच होनी चाहिए और इसके पीछे अगर किसी का इन्वॉल्वमेंट है तो उसके ऊपर कार्रवाई हो, तो वो घोषणा हो गई है, उसकी जांच पड़ताल चालू है और निश्चित इसके पीछे कोई होगा तो उसको पकड़ा जाएगा। साथ ही जो ये घटना हुई है बहुत ज़्यादा निंदनीय है, तो इस घटने को जो भी अंजाम दिया है, जो ऐसे असामाजिक तत्व हैं, ऐसे उपद्रवी हैं, तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी और कड़ी भी कार्रवाई होनी चाहिए।
अच्छा। हम्म।
मैं तो प्रशासन से मांग भी करता हूं कि कड़ी कार्रवाई भी हो ऐसे लोग को जो समाज को भी बदनाम करने का प्रयास किए, हमारे छत्तीसगढ़ को भी बदनाम करने का प्रयास किया, तो ऐसे लोग के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए।
हाँ। जा, जांच के बिंदु मुझे समझना है आपसे, क्योंकि सब जानना चाहते हैं कि जांच के बिंदु क्या अमर गुफा से शुरू होगा या जो आगजनी हुई वहाँ से। ये दोनों दोनों टॉपिक को एक साथ लेके चलेंगे?
देखिए, आगजनी और जो अमर गुफा में जो घटना है, ये दोनों अलग है, दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। जो सतनामी समाज की जो मांग है, वो जो अमर गुफा में जो घटना हुई है उसकी न्यायिक जांच चाहते हैं वो, कि उसके पीछे किसी का इन्वॉल्वमेंट है, समाज को जो कोई मतलब समाज के आस्था को जो बार बार छेड़छाड़ कर रहे हैं, ये ये एक अलग विषय है और इस पे जांच चल रही है।
हाँ। हाँ।
और ये जो हिंसा की जो घटना हुई उसमें भी होगी, और प्लस ये जो हिंसक घटना जो किए हैं उन लोग के लिए भी विशेष जांच चल रही है और वीडियो फुटेज भी देखे जा रहे हैं और इंस्टा सोशल साइट्स जो होते हैं
अम, अमर गुफा वाले मामले में जांच होगी। हाँ।
कल आप लोगों ने, आपके सरकार के मंत्रियों ने, तीन तीन मंत्रियों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कांग्रेस के विधायक देवेंद्र यादव, कविता प्राण लहरे, इन लोगों का फुटेज जारी किया, ये लोग भी शामिल थे।
जिसमें हम्म,
अभी तक क्या सबूत मिले हैं इन लोगों के शामिल होने में या हिंसा भड़काने में, कुछ सबूत मिला क्या?
बिल्कुल सारे सबूत हैं इनके खिलाफ में। ये लोग देखिए, एक सम, सतनामी समाज शांतिपूर्वक वहाँ आंदोलन कर रहा था, तो यहाँ पर इन लोग को जाने की क्या आवश्यकता थी? राजनीतिक व्यक्ति वहाँ जाने की क्या आवश्यकता थी? वहाँ पे राजनीति करने की क्या आवश्यकता है? आप हमें भी ये बताइए। एक समाज विशेष का वो मांग है, तो उसमें राजनीति करने की क्या जरूरत? धर्म के काम में राजनीति कहाँ से आती है? ये राजनीति करने गए थे और बहुत सारे सूत्रों से तो ये भी पता चल रहा है इन्हीं लोगों ने ये भीड़ को भेजने का काम किया था। कई जगह पता चल रहा है कहीं पर इन लोगों ने कहीं गाड़ियां लगाई हैं, गाड़ियों के माध्यम से लोगों को भेजने का काम किया। ऐसी बहुत सारी जानकारियां मिल रही है, तो कहीं ना कहीं तो ऐसा लगता है कि कहीं इनका हाथ ना हो इस चीज़ में। ये सारी चीज़ें मतलब इंगित करती है ये सारी चीज़ें।
कहीं कहीं आप ये आशंका तो नहीं जाहिर कर रहे हैं कि कांग्रेस के कुछ नेता हैं जिन्होंने फंडिंग किया कि गाड़ी में पेट्रोल डीजल डलवा दिया, आप लोग जाइए वहाँ दंगा फैलाइए, सीधा सीधा।
बिल्कुल बिल्कुल ये हो सकता है, बिल्कुल। मैं तो बोल ही रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों को व्यवस्थाएं दी गई हैं कि आप वहाँ जाइए, ऐसा करके ये भीड़ इकट्ठा करने का काम किया ही गया है बहुत सारे लोग तो। और ये लोग गए किस लिए थे, क्या करने गए थे, आप ये बताइए। ये सवाल उठता है ना, क्या करने गए थे आप वहाँ, क्या और वहाँ पे आप जाकर क्या किया आपने? जब ऐसी इतनी बड़ी घटनाएं हो रही थी वहाँ पर, तो जब आप वहाँ गए थे और आप ये बोल रहे हैं कि आप हिंसा के खिलाफ हैं, तो जब ऐसी घटना हो रही थी तो आप उन लोगों को रोके क्यों नहीं, क्या कर रहे थे आप?
उपद्रवियों ने जो कलेक्ट्रेट परिसर है वहाँ झंडे को हटा दिया, वहाँ सफ़ेद झंडा लगा दिया, उसको आप किस तरीके से देखते हैं और उस पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए इस तरीके का करने वालों पर?
देखिए, अब ये तो मुझे जानकारी नहीं कि उस झंडे को हटाया गया और उसके बाद उस झंडे को लगाया गया, इसकी जानकारी नहीं है। लेकिन हाँ, झंडा वहाँ पे झंडा लगा हुआ हमको दिखाई दे रहा है, लेकिन झंडा को हटाते हुए तो नहीं दिखा, क्योंकि वहाँ जो भी रहा होगा भारत देश का निवासी है, तो भारत देश के झंडे का तो हर किसी का मान सम्मान हर कोई करता है, उसका आस्था उससे जुड़ा हुआ है।
ये ये वायरल हो रहा है बहुत। हाँ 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 हाँ।
तो जो एक सादा झंडा उन्होंने लगाया, वो सादा झंडा भी शांति का प्रतीक है, तो कहीं ना कहीं उस उसको देखकर उनको समझना चाहिए। तो जिस प्रकार से अगर कोई ने किसी ने तिरंगे झंडे के साथ खेल छेड़छाड़ की होगी तो कहीं ना कहीं वो असामाजिक तत्व ही है, जो देशद्रोही भी बोल सकते हैं उसको, या हमारे वो बदनाम करने ही आया था, लड़वाने ही आया था, ताकि हमारा प्रदेश बदनाम हो जाए और शांति के जो टापू है हमारी छत्तीसगढ़ को कही जाती थी वो बदनाम हो जाए, ये उसका प्रयास रहा होगा।
आने वाले दिनों में कांग्रेस वहाँ सभी विधायक जाएंगे, किस तरीके से देखते हैं इस Politics को?
वो सिर्फ Politics करना चाह रही है किसी भी प्रकार के। अब उनको मालूम है कि उनकी जो नींव है पूरी हिल चुकी है। अब छत्तीसगढ़ की जनता जान चुकी है कि ये कांग्रेस सिर्फ भ्रष्टाचार है और एक धर्म को दूसरे धर्म से लड़ाने का काम करते हैं, एक परिवार को दूसरे परिवार से लड़ाने का काम करते हैं, ये पूरी छत्तीसगढ़ की जनता जान चुकी है। तो अब ये सिर्फ ढोंग रचने के लिए वहाँ जा रहे हैं और ढोंग रच के ज़बरदस्ती में कुछ भी कुछ भी बात करेंगे। पहले तो हम उनसे पूछते हैं कि इससे पहले आपको मालूम होगा जब कांग्रेस पार्टी की शासन थी, आपको मालूम होगा कवर्धा जिला में धर्मपुरा कांड, जहां सेत खाम को जला दिया गया था। आपको मालूम होगा पलारी में सेत खाम को उखाड़कर फेंक दिया गया था। ऐसी अनेक घटनाएँ जब हुई थी तब इनके कांग्रेस के नेता कहाँ थे? तब इन लोगों ने क्यों सवाल नहीं उठाए? तब इन लोगों ने क्यों एक ऐसा जांच की टीम नहीं बनाई? क्यों वहाँ जांच टीम बना बनाकर वहाँ कवर्धा क्यों नहीं गए, पलारी क्यों नहीं गए? आज जब मालूम है उनकी सरकार चले गई, उनका नींव पूरा हिल चुका है, अब जनता जान गई है उनकी असलियत को, तब ये अब एसआईटी टीम बना रहे हैं, कुछ टीम बना के वहाँ जांच करने जाएंगे बोल रहे हैं। ये झूठ बोलने का काम कर रहे हैं। वही बताया शुरू में ही, समाज समाज को लड़ाने का काम इनका उद्देश्य है और वही काम करने ये जा रहे हैं। राजनीतिक रोटी सेकने के लिए वो वहाँ पे जा रहे हैं।
गुरु जी, एक ज़रूरी सवाल आपसे पूछना है, क्योंकि गुरु रुद्र कुमार को भी आप जानते हैं और ये कहा जा रहा है, एक आरोप लग रहा है कि दोनों ही टीम अपने अस्तित्व की लड़ाई के लिए लड़ रही है, गुरु रुद्र कुमार की टीम भी और Guru Khushwant साहब की टीम भी।
देखो, इसमें कोई अस्तित्व की लड़ाई नहीं है। वो मेरे परिवार के हैं, मैं भी उनका छोटा भाई हूँ और वो भी सतनामी समाज से, हम भी सतनामी समाज। और जब वहाँ धर्म की बात आती है तो इसमें कोई राजनीति वाली तो बात ही नहीं है और अस्तित्व वाली बात नहीं है। वो तो अच्छे खासे मंत्री रहे हैं, तो इसमें अस्तित्व वाली बात ही नहीं है। आज बाबा जी के आशीर्वाद से, आप सबके सहयोग से हमें भी ये सौभाग्य मिला है कि लोगों का सेवा करने का अवसर मिला है, हम भी लोगों की सेवा कर रहे हैं, तो इसमें अस्तित्व की लड़ाई वाली कोई बात नहीं है। बात यह है कि सच्चाई के साथ खड़े होने की बात है, सच्चाई के साथ खड़े रहिए। जैसे आ, आपको बताया मैंने कवर्धा कवर्धा का धर्मपुरा कांड, सेत खाम को जला दिया गया था, उस समय वो मंत्री थे, तो क्या उस समय उनको जाना नहीं चाहिए था वहाँ?
हम्म। आप अभी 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 सुनिए, तो आप अभी गए वहाँ
आज वो जा रहे हैं कहाँ? बलौदा बाजार।
Baloda Bazar?
बिल्कुल, हम मेरी बलौदा बाजार वालों से लगातार कंटिन्यू चर्चा हो रही। मैं अभी दिल्ली में था, शपथ ग्रहण समारोह में गया हुआ था, कल ही रात को मैं लौटा हूँ और आते ही मेरी लगातार उन लोगों से चर्चा, और वहाँ था तो भी मेरी लगातार चर्चा हो रही है। और आप जिस आपसे जो न्यूज़ वाले उन लोग से तो लगातार मैं न्यूज़ नेशन हो, बंसल न्यूज़ हो, सारे लोग से लगातार मैं चर्चा कर रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हमारा छत्तीसगढ़ प्रदेश जो है शांति का टापू है, तो शांत बना रहे, यहाँ पर किसी प्रकार का हिंसा ना हो, इसके लिए मैं पूर्ण रूप से प्रयास कर रहा हूँ।
एक एक और ज़रूरी सवाल ये है कि आने वाले समय में क्योंकि सीबीआई जांच की मांग पूरी नहीं हुई तो प्रदेश स्तर पर आंदोलन करने की बात कही जा रही है, ये भी मैसेज अब सोशल मीडिया में वायरल होने लगा है। ऐसा ही स्थिति क्या Baloda Bazar जैसा स्थिति राजधानी में हो जाए?
नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा, ऐसा सामने आएगा भी नहीं, ऐसा कभी दोबारा ये घटना रिपीट नहीं हो पाएगा, क्योंकि जो मांग है सतनामी समाज की, ये जो कुछ युवा साथी हैं जिनका मांग होगा सीबीआई जांच, लेकिन जो मांग, हमारा उद्देश्य क्या है, हम चाहते हैं कि इसके पीछे अगर किसी का जुड़ाव है या कोई जुड़ा हुआ है जो इस अपराध को करने में साथ दिया है, वो अपराधी पकड़ाने चाहिए। तो निश्चित ही प्रशासन ने एक न्यायिक जांच की घोषणा कर दी है, उस न्यायिक जांच में जज के माध्यम से अच्छे से जांच होगी और अगर किसी के इसके पीछे अगर संलिप्तता होगी तो उसको पकड़ा जाएगा और उसको जेल में भेजा जाएगा। तो मेरे को नहीं लगता कि और किसी प्रकार का ऐसा कोई बात आएगा।
रोक लिया जाएगा जो भी होगा।
बिल्कुल रोक लिया जाएगा, ऐसी कोई बात ही नहीं आएगी, रुक जाएगी सारी चीज़ें।
ये एक एक चीज़ बताइए कि आपको थोड़ा भी लगा होगा कि कहीं तो कहीं चूक हुई, कहीं ना कहीं कोई चूक तो हुई है, तभी इतना बड़ा प्रोटेस्ट हुआ, कहीं ना कहीं तो थोड़ा चूक हुई है।
देखिए, इसको चूक नहीं कहा जाएगा क्योंकि मैंने आपको बताया कहीं ना कहीं प्लानिंग या सुनियोजित करके असामाजिक तत्वों ने इस घटना को अंजाम दिया है। अन्यथा सतनामी समाज शांतप्रिय समाज है, अहिंसा का पुजारी है, तो ऐसा घटना तो बिल्कुल नहीं हो सकता था। जानबूझकर इस घटना को घटित करने का काम किया गया है और दोषियों पे कार्रवाई तो कंटिन्यू चल रही है।
अब शांति की ओर चलना है।
बिल्कुल, छत्तीसगढ़ वैसे ही शांत प्रदेश है, शांति रहेगा और सतनामी समाज भी शांत रहेगा और शांति ढंग से संविधान को मानने वाले समाज है, संविधान के माध्यम से लड़ाई लड़ी जाएगी और संविधान के माध्यम से हर किसी को न्याय मिलती है, समाज को भी न्याय मिलेगा।
तो Baloda Bazar हिंसा के मामले में जो तमाम सवाल आपके मन में थे, मेरे मन में थे, इस प्रदेश के मन में थे, उन सभी सवालों को हम धर्मगुरु Guru Khushwant साहब से पूछ रहे थे ताकि अब शांति के रास्ते पे चले हम। हम सभी को शांति के रास्ते पे चलना है क्योंकि छत्तीसगढ़ को शांति प्रिय राज्य कहा जाता है और आप सभी को कोई भी उपद्रव या कोई भी ऐसी हिंसा के रास्ते पे नहीं जाना है क्योंकि गुरु घासीदास बाबा कहते हैं सत्य और शांति के रास्ते पे चलना है। हम सभी को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।